तो आज हम करने वाले practice set टू का सॉल्यूशन, मतलब कि सारे क्वेश्चंस हम करेंगे यहाँ पर आपके स्क्रीन के सामने सारे के सारे सॉल्यूशन मैं लेके आऊँगा। आप मैच कर सकते हो कि आपका कितना सही है और कितना गलत है। आंसर सही आना चाहिए, प्रोग्राम का लॉजिक कुछ भी हो, ठीक है। तो चलिए गाइज शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमारा वही काम है, हम फटाफट से इस पर नई फाइल बनाएंगे, practice set टू लिखेंगे यहाँ पर, टू डॉट सी कर देंगे और यहाँ पर अपना कोड लिख देंगे जो बेसिक कोड है, hashtag S T D I O dot H. उसके बाद हम लिखेंगे यहाँ पे इंट मेन और यहाँ पे हम करली ब्रैकेट्स लगाएंगे, यहाँ पे लिख देंगे रिटर्न जीरो सेमी कॉलन, ठीक है। ये हमारा बेसिक कोड तैयार हो चुका है। अब हम करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर वन। तो मैं वन लिखूंगा यहाँ पे। क्वेश्चन में क्या है, write a program to find maximum between two numbers. देखो ये मैं नहीं कराने वाला आपको, ठीक है, मैं आपको सीधा सेकंड वाला क्वेश्चन करा देता हूँ, वन वाला आप खुद करो। Write a program to find maximum between three given numbers. तीन नंबर होंगे और आपको उसमें से मैक्सिमम फाइंड करना है। टू वाला तो आप खुद ही कर सकते होगे ना, तो आप वो खुद करना। अगर आपने कर लिया तो बहुत बढ़िया बात है, कॉन्ग्रेचुलेशन। और अब मैं टू वाला करता हूँ यहाँ पे, डायरेक्ट वन आपके लिए मैंने छोड़ दिया है और मैं डायरेक्ट टू आपको कराऊंगा यहाँ पे। ओके, हमारे पास तीन नंबर होंगे ए बी और सी, ठीक है। और आप स्कैन एफ करके इन नंबर्स को इनपुट ले लो डायरेक्टली। आप, मैं एक काम करता हूँ, प्रिंट एफ लगा के यहाँ पे एंटर थ्री नंबर्स, डायरेक्ट मैं डायरेक्ट मैं तीनों के तीनों नंबर एक ही बार में ले लूंगा, अलग अलग प्रिंट एफ स्कैन एफ मैं नहीं लगाने वाला। देखो मैं कैसे लूंगा, देखो percentage D space percentage D space percentage D, ये मैं करूंगा यहाँ पे, और यहाँ पे कोमा लगा के पहले वाला जो, जो नंबर है वो जाएगा ए के अंदर, दूसरे वाला जो नंबर है वो जाएगा बी के अंदर, और तीसरे वाला जो नंबर है वो जाएगा सी के अंदर। देखो आप इस तरीके से अपने स्कैन एफ को शॉर्ट फॉर्म में बना सकते हो कि मैं तीनों नंबर डालूंगा और डायरेक्टली ऑटोमेटिकली पहला नंबर ए के अंदर, दूसरा नंबर बी के अंदर, तीसरा नंबर सी के अंदर चला जाएगा ऑटोमेटिकली। अब यहाँ पे हमारी मेन एल्गोरिदम आती है, इन तीनों में से बड़ा कौन है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे कंडीशन चेक करेंगे क्या ए बी से बड़ा है, ठीक है। If A is greater than B, ठीक है, तो हमने ये चेक कर लिया क्या ए बी से बड़ा है। अगर है तो क्या करना है, if A is greater than C, तो यहाँ पे हम एक और इफ लगा देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो काम है वो यहीं पर निपट जाएगा। देखो यहाँ पे हम लिख देंगे print F percentage D is greater than percentage D comma percentage D, comma की जगह हम यहाँ पे एंड लिख देते हैं और यहाँ पे मैं फुल स्टॉप लगा देता हूँ और बैकस्लैश एन, ठीक रहेगा ना बैकस्लैश एन लगाना। अब यहाँ पे मैं लिख देता हूँ A comma B comma C, मतलब कि पहले वाले में ए आ जाएगा, मतलब अगर ए ग्रेटर देन है तभी ये काम करेगा, वरना ये नहीं करेगा। देखो अब इसके अंदर हम क्या करेंगे, एल्स में हम लिखेंगे प्रिंट एफ करवा देंगे और प्रिंट एफ के अंदर मैं डायरेक्ट इसी को उठा लूंगा, ये जो नंबर ये प्रिंट एफ है इसी को उठा लेते हैं और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, पहले मैं यहाँ पे सी लिख दूंगा, सी, उसके बाद आप कैसे भी लिख लो ए एंड बी जो भी है। और उसके बाद यहाँ पे देखो अगर ए बड़ा है बी से तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ गया, अगर ए बड़ा है सी से तो ये प्रिंट हो जाएगा, अगर नहीं है सी से बड़ा तो सी बड़ा है, ठीक है। साफ सीधी बात यहाँ पे खत्म हो गई है, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे लगाएंगे एल्स if, else if लगाने के बाद हम यहाँ पे चेक करेंगे क्या बी जो है वो बड़ा है सी से, अगर वो सी से बड़ा है तो हम यहाँ पे प्रिंट एफ करवा देंगे कि भाई जो हमारा क्या कहते हैं इसको, ये प्रिंट एफ हम यहाँ पे करा देंगे। अभी मैं आपको बताऊंगा ये हमने क्यों करा यहाँ पर।
और उसके बाद एक मिनट, ये सी मैंने बड़ा लिख दिया गलती से, इसको छोटा सी करते हैं। उसके बाद एक और एल्स लगाने वाला हूँ मैं, यहाँ पर एक एल्स लगा दिया मैंने और इस प्रिंट एफ को मैं फिर से नीचे डाल दूंगा और इस लाइन को हटा देता हूँ मैं यहाँ से ताकि आपको अच्छा दिखे। यहाँ पर मैं करने वाला हूँ एक तो बी, ठीक है, बी, बाकी सेम रहेगा, यहाँ पे मैं सी कर देता हूँ। अब देखो, अब हम programme को रन करके देखते हैं क्या हमारा आंसर आएगा। देखो मैं इसको ना शॉर्ट फॉर्म में भी आपको करके दिखाऊंगा एक बार, ईजी तरीके से बिल्कुल करने वाले हैं इसको। देखो यहाँ पे आया एंटर थ्री नंबर है ना, तो यहाँ पे हम लिखेंगे, पहला नंबर है फोर, दूसरा नंबर है सिक्स, तीसरा नंबर है थ्री। एंटर करते हैं, six is greater than three and four. तो यहाँ पे बी बड़ा हो गया हमारा ना, बी बड़ा था। अब मैं ए को बड़ा रखूँगा, तो अब मैं रखता हूँ ए को सेवन, दूसरे को थ्री और तीसरे को फाइव। एंटर करते हैं तो seven is greater than three and five. अब मैं सी को बड़ा रखने वाला हूँ, ठीक है, ए है हमारा ये, बी है हमारा सेवन और सी है हमारा फोर्टीन। एंटर करते हैं तो fourteen is greater than seven and two. देखो ये हमारा बिल्कुल सही आंसर आ रहा है। वो कैसे आ रहा है देखो, पहले तो इसने यहाँ पे चेक किया कंडीशन कि ए क्या ए बी से बड़ा है। हाँ, अगर ए बड़ा है तो ये सिचुएशन ट्रू हो गई, ठीक है, ये हमारा ब्लॉक ऑफ code execute होगा। तो ये चेक करेगा क्या ए सी से ही बड़ा है। अगर वो सी से ही बड़ा हुआ तो ये प्रिंट हो जाएगा कि ए हमारा बड़ा है, ठीक है। उसके बाद क्या, उसके बाद अगर ए सी से बड़ा नहीं हुआ तो कॉमन सेंस है कि अगर ए बी से बड़ा है और सी से छोटा है तो सी हुआ ना सबसे बड़ा, तो हम सी को यहाँ पे सबसे बड़ा प्रिंट करवा देंगे। देखो यहाँ पे है ना, पहले से लिख रखा है। उसके बाद अगर ये सिचुएशन ट्रू हुई तो कॉमन बात है कि बी बड़ा है ए से, साफ सीधी बात है कि बी जो है ए से बड़ा है, तो हम चेक करवा लेंगे क्या बी सी से ही बड़ा है। अगर वो बड़ा हुआ तो हम बी को बड़ा प्रिंट करवा देंगे, अगर वो नहीं हुआ तो हम फिर से सी को बड़ा प्रिंट करवा देंगे। तो यहाँ पर हमारा programme कंप्लीट हो चुका है। इसको और शॉर्ट फॉर्म में हम करने वाले हैं यहाँ पर कैसे, देखो मैं इसको पूरे को एक बार यहाँ पर कमेंट आउट कर देता हूँ और इसके बाद मैं दोबारा से इसी programme को बनाने वाला हूँ। देखो if A is greater than B, ठीक है, एंड देखना मैं क्या कर रहा हूँ, ये A is greater than C, A is greater than B and A is greater than C. यहाँ पे हम प्रिंट एफ करवा देंगे, print F A is greater than B and C, ठीक है, ये मैंने यहाँ पर प्रिंट करवा दिया। बैकस्लैश एन लगा देते हैं और यहाँ पे सेमीकोलन लगाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आप एल्स if लगा सकते हो, else if B is greater than C and B is greater than A. तो अगर ये सिचुएशन होती है तो क्या करना है, प्रिंट एफ कर देंगे। और प्रिंट एफ में एक काम करते हैं ना, ऊपर वाली लाइन को ही कॉपी कर लेते हैं यहाँ पर, और यहाँ पर इसको मिटा के यहाँ पे लिख देते हैं हम बी और यहाँ पे लिख देते हैं ए एंड सी, ठीक है। और अब हम लास्ट में एल्स लिख देंगे सिंपली, और यहाँ पे हम एंटर कर देंगे और इसको नीचे बिठा देंगे यहाँ पर। और ये देखो यहाँ हमने कितना बड़ा code किया था, कितने झंझट करे थे, और यहाँ पे हमारा सिर्फ तीन लाइन में कन्वर्ट हो चुका है code. किसकी वजह से? सिर्फ और सिर्फ लॉजिकल ऑपरेटर्स की वजह से। किसकी वजह से? लॉजिकल ऑपरेटर्स की वजह से। यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको सी में कन्वर्ट कर देंगे और यहाँ पे इसको बी कर देंगे, बी। अब देखो आपका जो code है वो सक्सेसफुली रन करेगा और काम भी करेगा बहुत अच्छे तरीके से। यहाँ पर इसको हम रन करवाते हैं, 34, 88, 67 एंटर करते हैं तो B is greater than A and C. तो यहाँ पर हमारा आंसर आ चुका है। अब इसको चेक कर लेते हैं एक बार। देखो ए बड़ा है बी से, तो ये सिचुएशन जब ट्रू होगी तो हम ये code को रन करवाएंगे, बट अभी यहां पर हमने लगा दिया एक एंड ऑपरेटर, ठीक है। इसका मतलब है कि दोनों सिचुएशन जब ट्रू होंगी ना तभी ये काम करेगा, वरना ये काम, ये ब्लॉक ऑफ code नहीं चलेगा, ठीक है। क्यों? एंड ऑपरेटर क्या करता है, दोनों अगर ट्रू हो तो ये ट्रू रिटर्न करता है पूरी को, पूरी को यहाँ पे ट्रू रिटर्न हो जाएगा। तो अगर ए बी से बड़ा है और ए सी से बड़ा है तो ये ब्लॉक ऑफ code चलेगा, वरना ये ब्लॉक ऑफ code नहीं चलेगा। तो ये हमारा लॉजिक यहाँ पे सक्सेसफुली हो चुका है क्रिएट। उसके बाद अगर बड़ा है लेकिन सी से छोटा पड़ गया तो वहां पर लॉजिक फॉल्स हो जाएगा और ये वाला ब्लॉक हमारा चलेगा। फिर चेक होगा क्या बी सी से बड़ा है या बी बड़ा है ए से, वहां पर चेक किया जाएगा कि अब ए जो है बड़ा निकल गया बी से और ए जो है छोटा निकल गया सी से। साफ सी बात है यहाँ पे तो फॉल्स होगा ही होगा, और वो बाकी का यहाँ पे चेक हो जाएगा कि जो भी सी की वैल्यू और बी की वैल्यू है, क्या जो बी है वो सी से बड़ा है, तो वहां पे जो ट्रू और फॉल्स आएगा। अगर दोनों ट्रू हुए तो ये चल जाएगा, अगर दोनों में से कोई भी ट्रू नहीं हुआ तो एल्स वाला चलेगा हमारा code ब्लॉक। ओके, तो पहले हमने सिचुएशन चेक करी कि दोनों की, ए को हमने दोनों से कंपेयर करा, अगर वो है तो हमने ए को प्रिंट करवा दिया, बी को हमने दोनों से कंपेयर करा तो हमने बी को प्रिंट करवा दिया। अगर दोनों ही कंपेयर में फॉल्स हो गए तो साफ सीधी बात है कॉमन सेंस है कि सी बड़ा है, है ना। तो हमारा जो सेकंड क्वेश्चन है वो हमारा कंप्लीट होता है। और ये मैंने आपको टिपिकल क्वेश्चन करवा दिया और इसका ही इजी वाला क्वेश्चन मैंने आपके लिए छोड़ दिया है, ठीक है। होमवर्क लिख देता हूं मैं यहाँ पे, होमवर्क ये आपको करना है। अब हम करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर टू। ओके, यहाँ पे मैं इसको एक बार इंडेंट कर देता हूँ ताकि अच्छे से दिखे ये। एंटर करते हैं यहाँ पे। अब यहाँ पे लिखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री, और क्वेश्चन नंबर थ्री हमारा होने वाला है राइट एक C program to check whether a character is alphabet और नॉट। सबसे पहले बिना टाइम वेस्ट करे हुए हम एक कैर वेरिएबल बनाते हैं, कैर, और यहाँ पे हम एक सी लेते हैं और उसके बाद हम यहाँ पे, अ, प्रिंट एफ करवाते हैं, प्रिंट एफ स्पेस करते हैं, यहाँ पे सेमीकोलन लगाता हूँ। उसके बाद हम यहाँ पे स्कैन एफ लेते हैं और स्कैन एफ के अंदर हम लिखेंगे परसेंटेज सी और यहाँ पे हम एम परसेंट का साइन लगा के सी लगा देंगे और जो भी कैरेक्टर हम डालेंगे वो सी के अंदर चला जाएगा। सी एच ले लेते हैं यहाँ पे, ओके, सी एच। उसके बाद हमारा मेन लॉजिक यहाँ पे लगेगा, ठीक है। अब मैं आपको एक बढ़िया सी चीज बताने वाला हूँ। देखो क्रोम खोलो, क्रोम में आप यहाँ पे लिख सकते हो जो मैंने आपको बताई थी आस्की टेबल, ठीक है। आस्की टेबल आप सर्च करो, जो भी आस्की टेबल आपके पास आएगी उसको खोलो। तो उसमें देखो अल्फाबेट कहां से कहां तक है। देखो 65 पे अल्फाबेट स्टार्ट है, बड़े वाले अपर केस वाले, और ये कहां तक जा रहे हैं 90 तक, ठीक है। 65 से 90 तक हमारे बड़े वाले अल्फाबेट्स हैं और छोटे वाले हमारे हैं 97 से हमारे कहां तक 122 तक। तो यही लॉजिक हम सेम टू सेम लगा सकते हैं अपने programme के अंदर। देखो 65 से 90 तक और 97 से 122 तक। तो यहाँ पर हम आएँगे, यहाँ पर हम चेक करेंगे कि क्या सी की वैल्यू ग्रेटर देन और इक्वल to है 65 से, ठीक है। एंड का सिंबल लगाएँगे, सी एच की वैल्यू हमारी अगर स्मॉलर देन और इक्वल to है 90 के, ठीक है, और ये जो हमारा सी है ये सी एच है, तो हमारा ये बड़ा अल्फ़ाबेट है। क्या अल्फ़ाबेट है? बड़ा वाला अल्फ़ाबेट है, ठीक है। तो इसके ऊपर मैं एक ब्रैकेट लगा देता हूँ यहाँ पर। अब मैं दिखाने वाला हूँ आपको एक बहुत तगड़ी चीज़, एक और हम यहाँ पर लॉजिकल ऑपरेटर का यूज करने वाले हैं, और ऑपरेटर का, ठीक है। यहाँ पर एक और ब्रैकेट लगाएँगे। अब यहाँ पर चेक करेंगे कि क्या C H greater than और इक्वल to 97, और यहाँ पे फिर से मैं एंड ऑपरेटर लगाऊँगा और यहाँ पे मैं लिखूँगा C H is less than और इक्वल to 122। 97 से 122 तक तो हमारे स्मॉल अल्फाबेट्स हैं और 65 से 90 तक हमारे अपर केस अल्फाबेट्स हैं। उसके बाद हम यहाँ पे लिख देंगे प्रिंट एफ यस, ये अल्फाबेट है, ओके। और एल्स में हम प्रिंट करवा देंगे नो, ये अल्फाबेट नहीं है। अब यहाँ पे हम सेमीकोलन्स लगा लेते हैं, सेमीकोलन सेमीकोलन। एक बार programme को चेक कर लेते हैं, फिर मैं आपको इसकी लॉजिक समझाने वाला हूँ। programme को रन करते हैं फटाफट से, और अब हम देखते हैं यहाँ पे कि एंटर क्या है। मैंने 3 लिख दिया, एंटर कर दिया, नो ये अल्फाबेट नहीं है, ठीक है। अब मैं दोबारा से कोई सिंबल लगाता हूँ, ये देखो नो ये अल्फाबेट नहीं है। अब मैं लिखता हूँ आर, एंटर करते हैं, यस ये अल्फाबेट है। अब मैं लिखता हूँ बड़ा टी, एंटर, यस ये अल्फाबेट है। देखो हमारा जो programme है वो बहुत अच्छे से काम कर रहा है। अब इसका लॉजिक देख लेते हैं एक बार। देखो जब ये पूरी सिचुएशन ट्रू होगी ना तो ये ब्लॉक ऑफ code चलेगा, ठीक है। और अगर ये पूरी सिचुएशन फॉल्स हो गई तो ये ब्लॉक ऑफ code नहीं चलेगा, एल्स वाला ब्लॉक ऑफ code चलेगा। तो सारा हमारा डिपेंड करता है इस पूरी सिचुएशन पर। जो ये एंड ऑपरेटर है इसका मैंने आपको बता दिया था कि एंड ऑपरेटर यहाँ पे कैसे काम कर रहा है, बता दिया था ना। अब मैं आपको मेनली बता देता हूँ कि और ऑपरेटर क्या करता है। अगर दोनों सिचुएशंस में, ये जो दोनों इसके पास, इसके आसपास दो ब्रैकेट्स हैं ना, एक लेफ्ट साइड में एक राइट साइड में, दोनों साइड में से कोई भी एक सिचुएशन ट्रू होती है, ठीक है, तो ये पूरे का ट्रू बना देता है, पूरे को ट्रू कर देता है। अगर दोनों में से एक भी सिचुएशन ट्रू है तो पूरे को ट्रू कर देगा, दोनों ही ट्रू हैं तो भी ट्रू कर देगा, और दोनों ही फॉल्स हैं तो ये फॉल्स दिखा देगा, ठीक है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। अब वो कैसे, देखो सी एच अगर जो हमारा कैरेक्टर हमने दिया है उसकी जो आस्की वैल्यू है, सिंपल सी बात है, जब भी हम सी एच के साथ खिलवाड़ करते हैं तो उसकी आस्की वैल्यू के साथ खिलवाड़ होता है, ये मैंने आपको बता रखा है, ठीक है। तो जो भी हमने कैरेक्टर रखा है वो उसकी आस्की वैल्यू के अकॉर्डिंग चेक किया जाएगा, ठीक है। तो अगर वो 65 से बड़ा है और इक्वल to है और 90 से छोटा है और इक्वल to है, तो ये सिचुएशन हमारी हो गई ट्रू। और अगर कोई भी सिचुएशन ट्रू होती है दोनों में से तो ये पूरा का पूरा ट्रू हो जाएगा और हमारा यस ये अल्फाबेट प्रिंट हो जाएगा। और जब हम छोटे कैरेक्टर्स लिखते हैं तो हमारा ये वाला सिचुएशन ट्रू हो जाती है पूरी की पूरी, ठीक है। और ये, ये सिचुएशन ट्रू हो गई तो यहाँ पे और सिंबल है कि कोई भी सिचुएशन ट्रू हो तो पूरे के पूरे को ट्रू कर दो और ट्रू होते ही ये हो जाएगा। अगर दोनों ही सिचुएशंस फॉल्स होती हैं यहाँ पर तो हमारा एल्स वाला ब्लॉक ऑफ code चल जाता है, ठीक है। नो ये अल्फ़ाबेट नहीं है। तो ये हमारा थर्ड क्वेश्चन भी यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। अब बात करने वाले हैं फोर्थ क्वेश्चन के बारे में, ठीक है। तो फोर्थ क्वेश्चन मैं आपको कराऊंगा और फिफ्थ क्वेश्चन आपको खुद करना है, दोनों सेम तरीके से होंगे, ठीक है। मतलब कि तरीका सेम है इनको करने का, जो मैं लॉजिक लगाने वाला हूँ ना वो सेम रहेगा। अब मैं इसको करता हूँ यहाँ पे कमेंट आउट और इसको टैब कर देते हैं, थोड़ा सा आगे सरका देते हैं। उसके बाद यहाँ पे चलते हैं, हम लिखते हैं फोर नंबर नहीं, हाँ फोर्थ क्वेश्चन, फाइव क्वेश्चन आपको घर पे, घर से करना है। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ फाइव और ये आपका होमवर्क है, होम work, ठीक है। यहाँ पे मैं एक वेरिएबल ले लेता हूँ इंट एन, ठीक है। तो साफ सीधी बात है कि इंट एन है एक वेरिएबल और हमें वो चेक करना कि क्या वो एन जो है डिविजिबल बाय फाइव और इलेवन है या नहीं है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे सिंपल सा एक लॉजिक लगाऊंगा। सबसे पहले एन को ले लेते हैं ना हम यहाँ पे, आप स्कैनएफ का यूज़ करके एन को ले लेना, और मैं अभी एन को ना डायरेक्टली स्टेटिकली सेट कर रहा हूँ, ठीक है। अभी मैं यहाँ पे लॉजिक लगाऊंगा if n divisible by five और इलेवन, तो ये क्या होगा, दोनों से डिविजिबल होना चाहिए वो, ठीक है। अगर एक से हो गया तो काम नहीं चलेगा, दोनों से वो डिविजिबल होना चाहिए नंबर। तो वो कैसे हम सेट करेंगे, if n percentage five equal equal zero. अब ये क्या लिख दिया मैंने, ये मैं अभी आपको बताता हूँ। इसको मैं ब्रैकेट्स में रखता हूँ और उसके बाद मैं यहाँ पर लगाने वाला हूँ एक एंड का सिंबल, और अब मैं लिखने वाला हूँ एक और ब्रैकेट लगा के यहाँ पे n percentage eleven equal equal zero. अब आप कंफ्यूज हो रहे होगे कि मैं ये क्या कर रहा हूँ, मैं बीच में स्पेस दे देता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे मैं क्या कर रहा हूँ, थोड़ा सा अच्छे से अब आपको नज़र आ रहा होगा। उसके बाद मैं लिख देता हूँ यहाँ पर प्रिंट एफ में yes it is divisible by five and eleven full stop and backslash n, okay, semicolon लगाएंगे। और यहाँ पे मैं एल्स लिख लेता हूँ एक बार, एल्स और एल्स का code ब्लॉक लगा लेते हैं और इसको उठा के नीचे ले आते हैं लाइन को, ठीक है। मैं सेव करता हूँ इसको और अब इस programme को रन करके देखते हैं। और एक काम करते हैं, यहाँ पे प्रिंट एफ लगा के print F enter number space semicolon लगा के, ताकि कंफ्यूज ना हो यार, आप स्कैन एफ को अच्छे से सीख जाओ, मैं इसलिए स्कैन एफ लगा ही दे रहा हूँ यहाँ पर। आप जब भी प्रैक्टिस करोगे ना तो स्कैन एफ आपको अच्छे से आ जाएगा, क्योंकि ना कभी-कभी आप ये एम परसेंट का ऑपरेटर लगाना भूल जाओगे, फिर आपको दिक्कत आएगी कि स्कैन एफ काम नहीं कर रहा है। तो इस बात का ध्यान रखना, जब आप क्वेश्चंस कर रहे हो तो यहाँ पे स्कैन एफ में एम परसेंट साइन जरूर लगाओ, वरना जो आप जो वैल्यू दोगे वो उस वेरिएबल के अंदर सेव नहीं होगी, फिर वो ढंग से आपका लॉजिक जो है वो काम नहीं करेगा। सेव करते हैं इसको, रन करते हैं यहाँ पर, तो ये हमारे पास आ चुका अभी। तो मैं अभी क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं लिखता हूँ फिफ्टी फाइव, एंटर करते हैं, yes it is divisible by five and eleven. और मैं अभी यहाँ पे ट्वेंटी टू लिखूँ तो क्या ट्वेंटी टू डिविजिबल है? Yes it is divisible by five and क्या सच में ट्वेंटी टू डिविजिबल है फाइव और इलेवन के? मेरे को तो लग नहीं रहा। अगर मैं यहाँ पे टू लिखूँ तो, तो ये यस दे रहा है, मतलब कि हमारे programme के अंदर कुछ ना कुछ कमी मौजूद है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने एक गलती कर दी। गलती ये करी है कि हमने दोनों की दोनों साइड ना <laughs> यही लिख दिया कि अगर ये सिचुएशन ट्रू हो तो भी ये प्रिंट हो, और अगर ये सिचुएशन फॉल्स हो तो भी हमने यही प्रिंट करने के लिए लिख दिया। यहाँ पे हमने नो लिखना था यार, no it is Not divisible by five and eleven. तो सेव करते हैं अभी यहाँ पर, अभी हम एफ सिक्स दबा के इसको रन करते हैं और यहाँ पर अभी हम नंबर लिखेंगे 22, एंटर करता हूँ तो no it is not divisible by five and eleven. दोबारा से मैं अगर 55 लिखता हूँ तो yes it is divisible by five and eleven. तो ये 11 में बीच में स्पेस आ रखा था, कोई दिक्कत की बात नहीं, हमारा जो प्रोग्राम वो सक्सेसफुली रन कर चुका है। तो ऐसे बग्स आ जाते हैं, कभी ना कभी मिस्टेक हो जाती हैं। खैर ये बग नहीं था, ये हमारी खुद की मिस्टेक थी, तो हमने वो सॉल्व कर दिए। यहाँ पे मैं टैब दबा के इसको इंडेंट कर देता हूँ। फिफ्थ क्वेश्चन आपके लिए सेम टू सेम है, ठीक है। एक मिनट में इसको अनकमेंट करके आपको समझा देता हूं कि ये है क्या। देखो मेनली यहाँ पर हमने फोकस किया है कि क्या एन डिविजिबल बाय 5 है। देखो अगर आप किसी भी इंटीजर को डिवाइड करते हो किसी नंबर से, तो अगर उसका रिमाइंडर 0 आता है तो मतलब वो परफेक्टली डिवाइड हो रहा है। अगर मैं 50 लिख दूं तो 50 को जब आप 5 से डिवाइड करोगे तो 5 टेन से 50 होगा, तो उसका जब रिमाइंडर आएगा वो 0 आएगा, ठीक है। लेकिन अगर मैं कुछ और नंबर लिख दूं जो 5 से डिवाइड नहीं हो पाएगा तो उसका कुछ ना कुछ यहां पर रिमाइंडर आएगा, ठीक है, मतलब पॉइंट में वैल्यू आएगी, पॉइंट में वैल्यू आएगी। तो यहां पर आप चेक कर सकते हो, पर, परसेंटेज का साइन मैंने आपको बताया था ऑपरेटर्स के टाइम पे, ये क्या करता है, ये आपको रिमाइंडर निकाल के देता है। और किसी भी चीज का डिवाइड करने पर अगर रिमाइंडर 0 आता है तो इसका मतलब वो सक्सेसफुली डिवाइड हो गया है, ठीक है। अगर वो सक्सेसफुली डिवाइड नहीं हुआ है तो क्या रिमाइंडर आया वो यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा, ठीक है। अगर वो जो रिमाइंडर आया अगर वो इक्वल इक्वल है 0 के, तो मतलब कि वो 5 से तो डिवाइड हो चुका है। अब बात करते हैं इस वाली साइड की, तो सेम टू सेम यहीं पर भी सेम सिचुएशन होगी। जो नंबर दिया था क्या वो 11 से डिविजिबल है? अगर वो 11 से डिविजिबल है तो जो भी उसका रिमाइंडर होगा वो यहाँ आएगा। अगर वो 0 के इक्वल है तो ये सिचुएशन यहाँ पे हमारी ट्रू हो जाएगी। और जब दोनों सिचुएशन हमारी ट्रू होती हैं तो एंड ऑपरेटर क्या करता है, पूरी की पूरी को ट्रू रिटर्न कर देता है। तो ये हमारा यहाँ पर yes it is divisible by five and eleven आ जाएगा। अगर इनमें से कोई सी भी एक फॉल्स हो गई तो वहां पर no it is not divisible by 5 आ जाएगा, ठीक है। अगर देखो यहाँ पे मैंने जब 22 लिखा था तो 22 में 5 से तो डिवाइड हो नहीं सकता, लेकिन 11 से वो डिवाइड हो सकता है, ध्यान रखना। तो यहाँ पर भी वो दोनों से डिवाइड नहीं हो पाया था, तो यहाँ पर भी ये पूरी की पूरी सिचुएशन फॉल्स हो गई थी, क्योंकि स्टार्टिंग की पहली जो सिचुएशन हमारी फॉल्स होगी और दोनों में से अगर एक भी फॉल्स हो तो पूरा का पूरा फॉल्स बन जाता है। ये मैं आपको बार-बार इसलिए बता रहा हूँ ताकि आप ऑपरेटर में कंफ्यूज ना हो, आप इजीली लॉजिक क्रिएट कर सको अपने। तो सेम सिचुएशंस इवन और ओड में बैठेगी। इवन और ओड में क्या है, जब कोई नंबर 2 से डिवाइड हो पाए तो वो इवन है, और वो 2 से डिवाइड ना हो पाए तो वो ओड है। तो वो क्वेश्चन आप इजीली अब कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर 5 मैंने आपको बहुत तगड़ा हिंट दे दिया। अब बात करते हैं सिक्स्थ क्वेश्चन की। तो सिक्स्थ क्वेश्चन के लिए हम यहाँ पे फटाफट से एक अपना वेरिएबल्स वगैरह सेटअप करते हैं। यहाँ पर एक काम करता हूँ, यहाँ पर मैं ना, अ, फटाफट पहले लिख लेता हूँ सिक्स्थ, हमारा सिक्स्थ क्वेश्चन है ये। उसके बाद यहाँ पे मैं वेरिएबल्स बनाता हूँ इंट। तो हमारे कौन कौन से सब्जेक्ट थे हमारे, P physics, C chemistry, M mathematics, और cs हमारा कंप्यूटर, और एक और सब्जेक्ट था हमारा क्या था, बायोलॉजी बी। ओके, तो ये हमारे कुछ सब्जेक्ट्स थे, ये हमने लिख लिए यहाँ पर। अब हमको स्कैनएफ करवाना है, मतलब कि हमको स्कैनएफ करवाना है सारे के सारे सब्जेक्ट्स के नाम। तो यहाँ पे हम प्रिंटफ लगाएंगे, एक प्रिंटफ और enter P H Y C H E M math C S bio marks accordingly. Accordingly का मतलब है कि जैसे जैसे मैंने लिखा ना, पहले फिजिक्स के, फिर केमिस्ट्री के, फिर मैथ के, फिर cs के, फिर बायो के मार्क्स बताओ, ऐसे ही अकॉर्डिंगली आपको लगाने हैं। पहले फिजिक्स के देने, फिर केमिस्ट्री के, फिर मैथ के, फिर cs के, बायो के, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पे एक स्कैनएफ लगा देता हूँ सारे के सारे। आप ना अलग-अलग भी लिखना, मैं जल्दी कर रहा हूँ क्योंकि वीडियो जो है बहुत लेंथी हो जाएगी, इसलिए मैं फटाफट ईजी तरीके से करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो आप, आपको क्या करना है, आपको enter physics marks, enter chemistry marks, आपको अलग-अलग स्कैनएफ लगाने हैं अलग-अलग सब्जेक्ट्स के लिए। यहाँ पे मैं लिखता हूँ percentage D space percentage D space percentage D space percentage D space percentage D, पाँच हो गए हमारे। तो यहाँ पे हम पाँच के पाँच ले लेते हैं, पी ले लेते हैं पहले, और फिर सी, फिर एम हमारा, और फिर हमारा cs हो जाएगा, फिर हमारा बी आ जाएगा। ओके, तो अभी मेनली हमने सारे के सारे मार्क्स हमने ले लिए हैं। एक चीज़ भूल गए, इनके सभी के आगे एम परसेंट का साइन लगाना। अभी लगा देते हैं यहाँ पर, देखो हमने सभी के सामने एम परसेंट का साइन लगा दिया है। अब मैं क्या करने वाला हूँ यहाँ पे, अब यहाँ पर हमारी रियल एल्गो स्टार्ट होगी। हमें सबसे पहले क्या निकालनी है, हमें सबसे पहले निकालनी है परसेंटेज। तो परसेंटेज निकालने के लिए हम क्या करेंगे, परसेंटेज, परसेंटेज एक वेरिएबल बनाएंगे हम यहाँ पे आई ए एन टी, और इक्वल टू में लिखूंगा मैं यहाँ पे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सारे के सारे मार्क्स है जो अपने वो उनको प्लस कर लेंगे, ठीक है। तो जो हमारा, अ, पी है, पी प्लस हमारा सी प्लस हमारा M plus C S plus B, तो ये हमारे पांचों सब्जेक्ट्स के मार्क्स है जो वो हमारे प्लस होके आ चुके हैं, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसको डिवाइड कर देंगे टोटल नंबर से। टोटल हमारे पांच सब्जेक्ट है, पाँच सौ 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 नंबर के मान के चलो तो हमारे पाँच सौ हो जाएंगे टोटल, है ना। तो पाँच सौ से हम प्लस कर, डिवाइड कर देंगे इसको, और इस पूरे को मल्टीप्लाई कर देंगे हम, इस पूरे को मल्टीप्लाई कर देंगे हम हंड्रेड से, तो हमारी परसेंटेज यहाँ पर आ जाएगी, ठीक है। तो परसेंटेज जो भी आएगी हमारी वो परसेंटेज के अंदर स्टोर हो जाएगी। उसके बाद हम यहाँ पे अपनी आगे का काम प्रोसीड करेंगे। अब उसके बाद हम यहाँ पे उसको परसेंटेज बताएंगे और उसको उसका ग्रेड बताएंगे। तो इफ यहाँ पे हम कंडीशन स्टार्ट करते हैं, परसेंटेज इज ग्रेटर देन और इक्वल टू नाइंटी, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिखने वाला हूँ, लेकिन गाइस मैं एक और चीज करने वाला हूँ, मैं ना लास्ट में सिंपल एक प्रिंट एफ लगा देता हूँ, ठीक है। और उसके अंदर मैं लिखने वाला हूँ percentage D and grade percentage C. अब देखना मैं यहाँ पे क्या लॉजिक लगाऊंगा, ये आप भी लगाओ। अब मैं यहाँ पे लिखूंगा परसेंटेज कोमा और ग्रेड, परसेंटेज कोमा ग्रेड। अब मैं यहाँ पे ना एक वो बनाता हूँ, एक कैर वेरिएबल ग्रेड नाम से, ग्रेड, ठीक है, और इक्वल टू में मैं उसके अंदर जेड लिख देता हूँ। यहाँ पे सेमीकोलन लगाते हैं यहाँ पर एक बार। और अगर परसेंटेज नाइन्टी से ज़्यादा है तो मैं क्या करूंगा, ग्रेड के अंदर ए डाल दूंगा। क्या डाल दूंगा, ए डाल दूंगा। और अभी मैं ये सिचुएशंस लगाने वाला हूँ दबा के। एल्स लगाएंगे यहाँ पर, एल्स if के अंदर हम लगाएंगे यहाँ पे परसेंटेज और परसेंटेज इज ग्रेटर देन और इक्वल टू 80, तो हम यहाँ पे ग्रेड के अंदर डाल देंगे ग्रेड इक्वल टू बी। समझ रहे हो आप कितना इजी हो गया ना ये अब हमारे लिए। अब मैं इस पूरी की पूरी लाइन को नीचे कॉपी करता जाऊंगा। अब ये जो हमारे एक्स्ट्रा ब्रैकेट्स लगे हैं इनको मैं मिटा देता हूँ, यहाँ पर ये मिटा दिए मैंने। तो ये कुछ ऐसा मैंने सेटअप कर लिया है। अब मैं यहाँ पे करूँगा 80 और यहाँ पे 70 और यहाँ पे हमारा हो जाएगा 60, यहाँ पे हमारा हो जाएगा 50 और यहाँ पे हमारा हो जाएगा 40। ठीक है, ये हमारा 40 तक हो गया। यहाँ पे हम लिख देंगे ए बी और यहाँ पे हमारा हो जाएगा सी, यहाँ हो जाएगा डी और यहाँ हो जाएगा ई और यहाँ हो जाएगा हमारा एफ। तो यही था क्या क्वेश्चन। क्वेश्चन देख लेते हैं एक बार। 60 के बाद डायरेक्ट 40 पे जाएंगे, 40 पे ई और 40 से कम वाले एफ हो जाएंगे। तो यहाँ पे हम 40 लिख देंगे, 40 और 40 वाले तो हमारे 40 से बड़े हों अगर और इनसे छोटे हों तो ऑटोमेटिकली ये वाला सिचुएशन ट्रू हो जाएगी। और यहाँ पे हम लिख देंगे कि स्मॉलर देन 40, अगर स्मॉलर देन 40 है तो हमारा एफ ग्रेड आ जाएगा। उसके बाद हमको कुछ नहीं करना, पहले बस इस पे सेमीकोलन लगाना है और अब हम अपने प्रोग्राम को रन करेंगे यहाँ से। ठीक है, और एफ सिक्स दबाते हैं। अब आप यहाँ पर अपने जो प्रोग्राम्स हैं उनके यहाँ पर नंबर्स दे सकते हो। मान लो, अ, thirty four, fifty six, seventy eight, thirty three और 89 यहाँ पे मैं नंबर देता हूँ। एंटर करता हूँ तो हमारे जीरो परसेंटेज और ग्रेड एफ, यहाँ पर हमारी गलती हो गई कुछ। तो ये जो एरर आ रहा था हमारा जीरो आ रहा था वो स्कैन एफ की वजह से आ रहा था। स्कैन एफ शायद ढंग से सेट नहीं हुआ था। तो मैंने कुछ ये चेंजेस किए। देखो जितने भी सब्जेक्ट्स थे हमारे उन सभी को मैंने फ्लोट के अंदर कन्वर्ट कर दिया है, क्योंकि जब भी मैं परसेंटेज निकाला था ना इंट के साथ तो वो जीरो रिटर्न कर दे रहा था। ठीक है, तो मैंने इसको फ्लोट में कन्वर्ट कर दिया कि डिवाइड होने पर जो भी पॉइंट में भी अगर वैल्यू आएगी तो वो ईजीली फ्लोट में हमारे पास आ जाएगी, फ्लोट के अंदर ही सेव हो जाएगी। तो सारे सब्जेक्ट्स को मैंने फ्लोट के अंदर कन्वर्ट कर दिया है और मैंने सबकी एक एक अपनी अपनी print F scan F, print F scan F सबका अलग से लिख दिया है। तो जब भी आप इसको अगर आप रन करोगे तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे ग्रेड और परसेंटेज वगैरह सेट होके मिलेगा। यहाँ पे फिजिक्स के मार्क्स लिख दो, जैसे मैंने 78 लिख दिए, उसके बाद मैंने 56 लिख दिए, उसके बाद 32 लिख दिए मैथ के, 67 लिख दिए cs के, मैं रैंडमली दे रहा हूँ कुछ भी, 67 बायो के मैं 99 दे रहा दे दे रहा हूँ। ओके, एंटर करते हैं तो यहाँ पे 66.4 हमारी परसेंटेज यहाँ पर आ चुकी है, ग्रेड डी यहाँ पर हमारा आ चुका है। तो ऐसे आप अपने ग्रेड्स को और परसेंटेज को सेटअप कर सकते हो। तो हमारा क्वेश्चन नंबर 6 भी यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है गाइज। वीडियो को लाइक करें अगर आपको समझ आया तो, और शेयर करें अपने दोस्तों के पास। सी का जो Practice Set है 2 वो हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब हम देखने वाले हैं आगे क्या क्या हम कर सकते हैं और बढ़िया बढ़िया हम प्रोजेक्ट्स भी बनाएंगे। तो गाइज मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के अंदर। गाइज अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। Bye bye guys, see you in next video.